और अब जब सुरत के एपिलियेट कोट का जज्मेंट आया है उसका वर्डिक्ट आया है पूरे देश में खुशी का माहोल है और खास करके पिछड़े वर्ग में जिसके प्रती राहुल गांधी के मन में वेमनस्य का भाव था जिस पिछड़े वर्ग के लिए राहुल गांधी ने आपत्ती जनक शब्दों का प्रयोग किया था उन्हें गाली देने का काम किया था और इतना कुछ करने के बाद राहुल गांधी और गांधी परिवार को लगता था वो बच के निकल जाएंगे वो नहीं हो पाया है यह जो घमंड है गांधी परिवार का और खास करके जो गांधी परिवार यह सोचती है कि हम कुछ भी कर लेंगे और हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा आज सूरत के अपिलियेट कोट से यह सिद्ध होता है कि कानून सब के लिए बराबर का है और कानून किसी के लिए भी अलग नहीं हो सकता है हमें याद है जब ट्रायल कोट का जज्जमेंट आया था तो राहुल गांधी, गांधी परिवार, कॉंग्रिस के लोग और एक एको सिस्टम जो कॉंग्रिस के साथ रहती है इन सब ने मिलकर एक ऐसा माहूल बनाया कि ये ट्रायल कोट में कुछ गड़बडी थी ये ट्रायल कोट के जज्ज और ट्रायल कोट का पूरा का पूरा जो सिस्टम था कहीं ने कहीं वो बायस था, उन्होंने पक्षपात किया और राहुल गांधी को ट्रायल कोट ने फसाने की कोशिश की राहुल गांधी का कोई इतना बड़ा जुर्म नहीं था क्या हो गया अगर उसने OBC समाज को गाली देने का काम किया क्या हो गया अगर पिछड़े वर कोस ने चोर कह दिया तो ये इतना बड़ा कोई जुर्म नहीं था कहीं न कहीं एक साजिश थी दिस वस डेट अफ डेमोकरिसी इन इंडिया और उसके कारण से सूरत के ट्रायल कोट ने इस प्रकार का एक वर्डिक्ट राहूल गांधी के खिलाफ सुनाया और नतीजा रहा कि राहूल गांधी आने वाले समय में इंडिया के पार्लमेंट से एक तरह से डिस्क्वालिफाई हुए और वो कानून भी उनके समय बनाया हुआ कानून था मगर आज जब अपीलियेट कोट से जज्जमेंट आता है तो एक बात स्पष्ट होता है कि दिस वस नॉट डेट अफ डेमोक्रिसी अफ इंडिया दिस इस अब्लो ऑन दि आरोगेंस अफ दि गांधी फैमिली यह लोकतंत्र समाप्त नहीं हुआ है यह जो घमंड है गांधी परिवार का और खास करके राहूल गांधी का उसके ऊपर एक बहुत बड़ा आगात है कोट के माध्यम से अपीलियेट कोट को भी लगा कि there is a merit जिस प्रकार से पिछडे वर्ग के खिलाफ OBC समाज के खिलाफ गाली गलोज करने का काम राहूल गांधी और उसके बाद राहूल गांधी को सपोर्ट करते हुए कॉंगरिस पार्टी ने किया था अपीलियेट कोट कन्विंच होती है कि इसमें merit है जो ट्राइल कोट ने किया था और राहूल गांधी जी के सेंटेंसिंग को कम नहीं किया जा सकता या उसे कारे करता थे वो राहूल गांधी जी के मोबिलाइजेशन के कारण नियाए पालिका पर ठहर ठहर कर आक्रमन कर रहे थे केवल हिंदुस्तान में ही नहीं विदेशों के माध्यम से दूसरे देशों से हिंदुस्तान के खिलाफ स्टेट्मेंट जारी कराने का काम भी कॉंग्रे लिए तो विजय का उच्सव है ही यह कि इस न्याएपालिका के लिए भी एक बहुत बड़ा विजय है क्यूंकि जिस्तजियाओ के खिलाफ सडकों पर अंदुलन करके मोबिलाईजेशन करने का काम कॉंग्रेस पाटी कर रही थी आज उसी न्याए पालिका ने कहा कि आप कितना भी दवाब या प्रेशर की राजनीती हमारे उपर करने की कोशिश कर सकते हैं मगर we don't buckle under pressure आपके pressure tactics के कारण आपके दवाब की राजनीती के कारण न्याय पाली का जुपती नहीं है जो अन्याय है वो अन्याय है इतना ही नहीं आपने देखा था दो कदम आगे निकल कर और कह रहे थे कि ये तो गांधी परिवार के लड़कें हैं ये राहूल गांधी केवल साधारन मनुष्य नहीं है ये साधारन हिंदुस्तानी नहीं है ये तो गांधी परिवार का सदस्या है उनके नाम में गांधी लगा हुआ है इसलिए the law should treat him differently कानून इनको भिन करके इनके साथ वरताव करना चाहिए था न्यायले को इस प्रकार दो वर्ष का जेल नहीं सुनाना चाहिए था क्योंकि ये राहुल गांदी है ये कोई और होते तो ठीक है भाईया तुम दो साल के जेल में जाओ हमें क्या जा रहा है मगर राहुल गांदी है इसलिए गांदी परिवार के लिए एक दूसरा मानदन्ड हो गांदी परिवार के लिए कानून दूसरी परिभाशित हो there should be a separate law for the गांदी फैमिली यहां तक demand उनके member of parliament ने किया था प्रमोतिवारी जी ने किया था यह public domain में मौझूद है और आज के इस judgment से एक बात स्पष्ट होता है कि इस देश में समविधान का राज है परिवार का राज नहीं है और किसी भी परिवार के लिए preferential treatment नहीं हो सकता है उसे अलग दुरुष्टिकोन से देखा जाएगा ऐसा treatment किसी भी परिवार के लिए नहीं हो सकता है बंदुगन आज हार दो entities की हुई है दो ऐसे मांदन्ड है जिनका हार हुआ है arrogance of the Gandhi family गांदी परिवार के घमंड का आज हार हुआ है और दूसरा यह जो पूरा का पूरा ecosystem है गांदी परिवार के defense में जो उतरता है सड़को पर उसमें congressy तो हैं क्योंकि वो congressy तो party के लोग है मगर कुछ बहुत बड़े बड़े लोग ऐसे देश और विदेश में बैटे हुए है जिनको हम ecosystem कह सकते हैं जो तुरंट गांधी परिवार के arrogance के defense में निकलाते हैं कि जो राहुल गांधी के साथ हो रहा है यह उचीत नहीं है आज यह हार इस ecosystem का भी है मैं कहूंगा कि आज जो हुआ है राहुल गांधी के साथ जिस समय यह पूरा judgment सूरत के trial court ने सुनाया था उस समय भी सूरत के trial court ने राहुल गांधी को court के परिशर में अपने समक्ष यह मौका दिया था कि राहुल जी अभी भी समय है यदि आप हाथ जोड के माफी मांग लें OBC समाज से कि आपने गल्द किया है आपने सही नहीं किया है तो हम विचार करेंगे राहुल जी आपने कहा था मैं तो राहुल गांधी हूँ तरिस नाथिंग कॉल्ड सौरी इन माइ डिक्षनरी हरे राहुल जी कान पकड़के उठक बैठक करके आपने सुप्रीम कोट में माफी मांगी थी तो आप ये मत बोलिए कि आपके डिक्षनरी में सौरी शब्द नहीं है अभी भी मौका है एहंकार को त्यागिए तजिये एहंकार को और देश के सामने OBC वर्ग से शमायाचना करिए कि जो मैंने किया गलत किया मुझे ये नहीं करना चाहिए था धन्यवाद कोई प्रश्ण हो तो अवज से पूछे देखे जहां तक कॉंग्रेस पार्टी का सवाल है कॉंग्रेस पार्टी के इस चरित्र के विशय में कि जो लोग हिंदुस्तान के खिलाफ बोलते हैं उनको प्रमोट करना उनको राजनीती में आगे रखना उनको स्टार प्रचारक बनाना ये तो कॉंग्रेस समय समय पर करती रही है आज जो इमरान प्रताबगडी करनाटक के चुनाव में स्टार प्रचारक बने हुए हैं इस पूरे विशय को लेकर करनाटक प्रदेश ने भारतिय जनता पाटी ने वहां प्रेस कॉन्फेंस किया है उनके स्टेटमेंट्स इमरान प्रताबगडी के पुराने स्टेटमेंट्स जिसमें वो बीहेडिंग को ग्लोरिफाई करते हैं उसको भी जारी किया है अतीक अहमत जैसे विक्तियों को अपना गुरू मानते हैं उसको भी भारतिय जनता पाटी ने करनाटक में उजागर किया है मगर ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है ये कुछ पॉलिटिकल पाटी ऐसे लोगों को आगे बढ़ाती है जो बोटी-बोटी काट देने वाले राजनीती पर विश्वास करते हैं आपको याद होगा पिछले चुनावों में इस प्रकार के नारे भी प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी जी के लिए कहा गया था कि हम बोटी-बोटी काट देंगे ये तो वही कॉंग्रेस पार्टी है जिसने प्रधानमंत्री के लिए कहा हम तो कबर को देंगे मोदी तेरी कबर को देगी तो इस प्रकार की पार्टी से आप क्या अशा करते हैं ये वो पार्टी है जिसमें मनी शंकर आईयर स्टार प्रचारक है जो पाकिस्तान में जाकर गुहार करते हैं, मोदी को हटाना होगा, हिंदुस्तान को बचाना होगा, ऐसी पाटी से और कुछ अपेक्षा करना, मुझे लगता है उचित नहीं होगा, Congress and Appeasement are synonymous, Congress और तुष्टिकरन ये दोनों परियावाची शब्दे हैं, और ये हिंदुस्त की जनता और करनाटक की जनता भली भाती जानती है,